असलाम अलेकुम नाजरीन सुमेरा मिर्जा आपके खिबत में एक भाब फिर से हाजिर है प्रोग्राम साथ के साथ और आप देख रही होंगे मेरे इडगित का जो महाल है अंदाजा लगा सकते होंगे आज कि में जो मेरे महमान है वो कौन है और किस से बात करेंगे हौकीं स्टेडियो में असवक्र प्राउन में इस वक्रश प्रॉ Carlo ilpsy the आपके जैए ह pense और आज जो मेहमान है वहें दानिश कलीम साथ हौकी का एक बहुत बड़ा नाम है नौ से दस साल उन्होंने कोचिंग के, इससे ज़्यादा अर्सा उन्होंने होकी की टीम में ऐस ए प्लेयर भी रहे, वर्ल्ड कप भी जीते, ओलम्पिक्स में भी पाटिस्पेट किया, आज आए उनसे बात करते हैं जी तो नाजरीन, दानिश कलीम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम बास्चित का सरसला शुरू करते हैं, असलाम लेकुम दानिश साहब, वालेकुम असलाम, कैसे हैं दानिश साहब, आप ठीक हैं, एक तो यहां का महाल बहुत अच्छा है, छोट-छोटे बच्चे भी ह इसी हैं, जिनको हम सिर्फ और सिर्फ नाम से जानते हैं, टीवी पर जानते हैं, उनके काम से जानते हैं, लेकिन दानिश कलीम साहब से आज हम उनका पर्सनल जो प्रफाइल है, वो डिस्कुस करेंगे, दारी साहब, सबसे पहले हम आते हैं आपके बेसिक एरिया की तरफ, आप बेसिकली किस शेहर से हैं लाहूर से हैं बहुत शुक्रिया पहले तो मैं सेवन नियूज का शुकर गुजार हूं कि उनने मुझे दावत दी जहां तक आपके सवाल कर मैं बेसिकली गोजरा से हो जो टोबर डिस्टिक्टोबर टेक्सिंग में है और वहां पे मेरे जैसे बहुत ज़्यादा प्लेव लिखले हैं वह से बहुत ज़्यादा लंपीन होएं इंटर्नेशनल होएं उसी में में मझां 72 में प्यादा हूए लेकर यह खुशकिस्मति है कि गोजरा से पैदा हूए तो हकी का चांस भी मिल गया तो नहीं तो कही तो प्लेर ऐसे होते हैं कि अच्छे भी होते हैं लेकर उनको चांस नहीं मिलता तो मैं अपनी खुशकिस्मति इसलिए समझता हूँ कि इस शार से प्रदा होना कि वहां से मुझे चांस मिला कि जो हौकी भी खेली खलाई भी है अभी भी हम कोशिश कर रहे हैं किसी तरह होकी की बेतरी हो जाए अच्छ अच्छा मेरे तीन भाईयां तीन टोटल भाईयां थीन बड़े बेने हैं मारे तो वह सब माशा ला शादी सुदा है तो बड़ा भाई जो है वो साइज में है नुट्रा भाई मारा एक एक एन एफसी नेशनल फटिलाजर किसान यूरिया उसमें जॉब करते हैं मैं कस्तम स मेरे ज़ाद है तो वालत साथ ने शूरू में ज़रू इसे मत मैं कै तो आगया है तो मुझे घर कि अगर बात की जाए तो बहन बाईयों में कौन से नंबर पर थे आप बच्पन कैसा गुजराब का मैं आखरी नंबर पर मैं सबसे चोटा हूं पर तो आप ये लाड ले होंगे घर भी ये बात सही है कि वह लादमी बादा भाईयों की भी बहनों की भी सब की जो है वो मेरे यह ज्यादा कास्टेशन थी तो पैयार भी बहुत मिला बैर से यूसे ऑजय को हिए भाईयों से और अभाई च्छा अश्वश्टा मिल बेक्ने का अधिम जहान हो हूं तो परानी जादे है नों बहूं जय को अधिन सभी में तो बाइब बाइब तो थोड़ा असर ज्यादा था हम पर अच्छा डर्ते थे लेकन जो मेरी चाब से मेरे मेरे से पहले जो बैन थी उसके साहर लिड़ाई भी बड़ी होती रही लेकन बस वो जिस दिन कहलें के उसका शादी का सिल्सला हुआ हमने उसके लिड़ाई बंद कर अच्छा इस तरह का मौल था तो बाकी दो बड़ी बैने तो अभी उनकी डैथ हो गई है तो वो ऐसे ही कोशिश करते हैं कि मिल बैखें मिल बैखें सहीं स्टड़ी का कहां से आपने आगास किया आपकी जो अर्ली एजुकेशन थी वो फिर कॉलेज उनिवस्टी कहां तक आ इसके बाद गवर्नमेंट कालिज था लेकर मैं कोगा उसके बाद यहना वो इतना टाइम नहीं मिला कि पढ़ सके ठीक को कि वो प्रफेशनल फील्ड में चले जब इसना टाइम ही नहीं मिला या आप कहलें कि मेरी कमजोरी भी रही है कि होना चाहिए थी तरही अभी अभी है है कि जो वालिद कहते थे वो ठीक था एड्यकेशन होनी चाहिए कि पूरी लेकर क्या लेकर पाकिस्तान की होकी जो बहुत ज्यादा हाइलाइट भी थी बहुत ज्यादा लोग उसको देखते थे उस वज़ए से हमारा ज्यादा रुजान उदर हो गया है तो कहलें कि तली लेकर बड़े बहुत अच्छा था लेकिन यह एक पास हो जाता है उस वखत यह नहीं था उस अभी तो नम्बरों का चकर आगया परसंटेज का चकर आगया उस वगर तो फिस रही उतना ही उधा था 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 पास हो गय तो वह इस तरह की तलीम थी स्कूल में भी हकी खेल तो कहले के वो इतना हमें वो टाइम नहीं मिला तनीम की तरफ बस ज्यादा खेल ले की तरह रोजहान हो गया लेकर बड़ी मसंद बराले कोशिश करके अफे कर लिया कि चलो का मजगा में एक चोटा मोटी डिग्री जुदूर हो नी चाहिए कि डिपार्टमेंट में भी कलको को आपने जाने से ही तो कॉल्यज में आपने अफे तक अपनी तालिग जो है व्हा रख टी कॉलिज में भी आपका खेरों की तरफ रूझ गाल भी आप बिजैनल जाए्टे हैं तो उन्सेता है कोई अरुप ऄहां ग्राख ऊशिभी कि आप गाल लिए अगर भी कोंगों और तो वी आईपी की एक हसी है थी बिल्कुल सही है कि उनको ना टीचर कुछ कहते थे हमें ना कोई और कहता था अगर स्कूल चलेगा ठीक नहीं भी गये तो टीचरों ने कुछ नहीं कहना उनको यह अदर था कि साल बाद जो टूर्नमेंट अवो जीतो आप सही तो अभी भी वह रुजान है गोजरा में लेकर कम जरूर वह लेकर अभी है तो वहां पर तीन ग्राउंडें है अभी अभी लग रही है तो तीन कलबें खेलती है देड़ सो दो सो प्लेर खेल रहा है उसमें ड़फिनिल्ली बाता के प्लेर आएंगे भी और दूसरा आप जॉब की हालत ऐसी है आपको पता है के जरे बहुत बहुत ज्यादा तलीम जाफता लोग भी रोजगार नहीं है उनके पास तो एक होकी थी जो गोजरा में उसकी वज़े से बहुत ज्यादा लोग डिपार्टमेंटों में गये इसमें बड़े बड़े उद्वों पे हैं तो सिर्फ बिकास में अगर आप आना चाहते हैं तो फिर आप इसको मतब अपना सकते हैं हो अनी बिल्कुल क्यों नहीं लेकर अभी मैं अगर आपको टूबी फ्रैंक के अभी गवर्मेंट पाक्सान की इतना कोई इस पे हालागे कौमी खेला होकी ना जॉब है ना पैसा है तो इसलिए छोड़ें मेरे में चाड़ी और मेरी पॉपो की बेटीं है जो जिनसे शाथी हुए सम्ледव की है होग हमारे थोड़ा सा है पर हम नहीं नहीक पर हादे मारणकम की तर्शिय और मेरी जै । नहीं ऊगा सटे पसांद की शादी जिए रही तो बात झो ह। ए है यह ऑना तनी सा तो इस वजा से ठीक है मिस्सिज आपकी कोई काम करती है या हाउस वाइफ कितने बच्चे नहीं है अच्छा आपकी फैमली में और भी जो भायन भाइयों के जो बच्चे है उसरा उसको भी आप चाहते हैं कि आप इस फील्ड में उनको लेके आए या उनको भी शॉक है आपस इंस्पिरेशन है लाजमी बात मेरे तीन पांच बतीजे हैं दो बाइयों के पांच बेटे हैं उसमें दो हैं ऐसे जिनको हकी खलाई जा सकती है लेकिन अभी वो थोड़ा तीनेजर है तो उनको कुशिश करेंगे क्योंकि लाजमी बात है कि यह इसी वज़ा से होकी का जो अबने अपनी फैमिली ओन वाल निकिया बिल्कुश इतने बड़े लंपी नोगा जितने बड़े प्लेयर होगे अपनी फैमिली ओन लाए तो मैं जरूर चाहूंगा के मेरे जो है वो बतीजे जो है अच्छा यहां लाहूर में आप अकेले रहते हैं या फैमिली है आपके साथ ही मैं वाइफ के साथ ही रहता हूं जौब के सिर्सले में प्रस्टम में मेरी जौब आऊ तु फेमिली पहले मैं कराची था तो फिर वहां से ने ठांसफर क्राई है 2013 में. तो अभी 2013 से इधर ही रहना है. फैमिली भी बहुत ज्यादा, मारी इधर लहूर में भी है. तो इसलिए इतना प्राब्लम नहीं होता. संडे को यद वीकेंड पे कहीं पे फैमिली कथी हो जाती है. तो इतना मेसूस नहीं होता. त्बस्तुत को हुआ बन्युक्त करने के अखही.. सस्थमगी पिनाये मपूझे वे के जिसम के साथ चाउ लहा, बस्क जटनकातों सही है. तो खाने पीने के वह सास होता है कि नहीं.. नहीं घाना चाहिए.. यह जयादा हो रही है. करल को आपको पता है वमारीय ayलावजना बहुत सरही। तो उस लीयाज से कोशिश करते हैं। दूसरा ग्राउड में आते हैं वाक्षा को हो जाती है। फेमली टेडिशन आप मेरे भायों, वालना को देखें जा मेरी पूरी समय को देखें तो सब इसी तरह हैं मुझा अचा सब है ऐं पर अमार्या हैं प्रबॉमी सेया है लेकर कोशिच करते हैं के ग्राउड है फोड़ा होतों कर लेते हैं को वा Q I K कि जॉब में इतना टाइम नहीं मिलता कोशिच करते हैं कि ग्राउंड को टाइम जरूर दिया जै क्योंकि अगर आपको अगर आपको अल्ला ने होकी की वज़ा से इतना जगा प्रेम दिया है बिल्कुल तो दसनेली पे बैक भी होना चाहिए मिस्स की कौन सी रेसिपी आपको पसंद है कौन सा खाना आप फरमाईश करके उन से बनवाते हैं वो चिकन कोर्मा अक्सर मैं उसको कहता हूँ के वो मेरे लिए बनाएं तो जब भी कोई इवन्ट हो या मैंने कहीं बाहर से आया हो तो उसने लाजमी वो मेरे लिए उसको पता है तो वो इसलिए वो लाजमी म कि ये बात ना हो कापको गुसा आजाएगा गुसे के कैसे अप गुसा मेरे को इतना ज्यादा ने लेकिन संटायम हो जाता ब्लाड प्रेशर बंदे का हो जाता है मेरे इतना नहीं है अगिन मैं जैं कर सब्सक्राइब अब जाती है तो वहाँ सकती ने गर मुझे तो ठोड़ा जो उनी जाहिए उसमें कोई ऐसा उसमें मैं कभी मेरे कुगे बड़े जो थे उन्होंने भी ऐसा नहीं किया तो वही तरबियत ली तो भी सोच होती है जो जो को महान अगर आपको आजाए जाया अगर आपको दो बजे बजे बहाए लेकर उसके लिए सब कुछ करो लेडी को करादी मेरे अगर मेरी वाइब समध्री कई सारा उनी तो उसने भी कभी अएसा nella ही किया तो यह ही मेरी एक अगर लड़ाई की बजा हो सकती तो इसी उजह से हो सकती और कोंगी चोटी मोटी बात उसदो आपकर न होते होटे हैं तुम घरका काम नहीं जा ठीनी थी तो स्फूद करता था हूं ए dimasya दो रस भी व yol Universe किया करना करता है यह स cathedral समर्णन को पेसे होते हैं लेकिन जब भी घर में आजाती तो फिर नहीं कियो किरते हम गार दिनी काम के बनाते हैं आप शॉक से जो आप या बहुत अच्छा बना लेता हूँ अपके इजा कि आप नियुगा अच्छा आ एक हनाले रिए यह रही खुशिच अखकर आज कि पुस्टर अफी अग्या जाता है कि वह थे स्मील को खतं कर्ना जो बड़ा मुश्किल उता है लें कि वह आपकी जो परसनल होबी जे तरफ आते हैं, मुझे बिलकुल पसंद है, होबी मेरी में, मैं क्रिक्ट बॉल खेलते थे, असल में रुजान जो था उस वक्त है, जब हम होकी शुरू की, जब बच्पन में, उस वक्त सीजनल गेम्स थे, जैसे टीवी पे फुटबाल स्टार्ट हुआ है, तो बाइर गली मनने में फूटबाल स्टार्ट शुरू हो जाते हैं, अगर होकी शुरू हुआ है, आज लोगी के टौनमेंट तो रहे हैं, तो वोगी चल रहे है, तो इसी तरह कि अभी अभी जो लड़कों को यह मैं जो पिर्शानी है, कि मुबाल से इनकी जान अधर जा रहे हैं, तो वो हर वक्त ही आप इंटरनेट में घुसे में, मुबाल में, कंप्यूटर में, लैप टॉप्स में, तो यह तो बहुत हैल्दी गेम हो जाए है, अगर आप ग्राउनों में जाएंगे, थोड़ा सा एक्टिविटी भी आपकी बढ़ जाएगी, कंप्यूटर पे दुनिया चले गई यह इसमें नुक्सान भी हुआ है, बहुत जाने, पलियरों का, हम आख सब टीम के साथ रहते हैं, तो लड़कों को समझाते रहते हैं, यार, आप रात को टाइम सेर सोगा, यह अगर लड़के अपना खेल के जा कि अपना खाना खाकर र यह शौक है फिल्मे देखने का भी शौक है और मैं कोशिच करते हैं कोई भी अच्छी फिल्म आई हो एडियन हो पागिस्टानी हो वाइफ के साथ जाना होता है लच्छा गर्ड अच्छा अब हम आते हैं आपके काम की तरफ आपके पैस्शन की तरफ जो आप कह रहे हैं कि आ Yamagaki Cricket Watt popular है लेकिन वहां की लोग अबी भी हमिजो हें वह हो की को बहुत फसंद करते हैं क्या डिफरेंस है इस में और दूसरी गेम में कि वहां की लोग इसको जादा प्रफर करतें हुए किस जादा लाइक करते हैं कि उनका इस्ताद असलम रोड़ा साथ थे अल्ला उनको जनल सीख करें और मेरे अस्ताद अगबाल बाली साथ इन दोनों ने बागधोर संबाली अच्छा और उन्होंने ट्रेनिंग स्टार्ट की वहां पे लोगों को लड़कों को ख़लाना शुरू किया तो वो जॉब की तरफ इस वज़ा से लोगों का वहां पे अभी भी कुझा मतलब एक तू यह है कि खेलों की तरफ भी लोगों कर रुज्छान होता है लेकिन फिर एजे जॉब भी लोग उnesko अडॉट करना शुरू है वह असल में बहां पे दो क्लबों की वज़ा से होकी इतनी ज्यादा लोग पाकसान टीम में गया है, उसी सिल्सले में सब जो है अभी भी लगे हुए है कि हमारा भी बच्चा चले जाए है, करिक्टित होती है जरूर थोड़ी बहुत, लेकिन हमारा कोई असा प्ले नहीं अभी टीम में गया, जिसकी वज़ा से पीछे लोग नर्सरी त्यार हो जाए है हौकी जी इस सिल्स वज़ा से वहां पर लोगों का ज्यादा रुजान है क्योंकि अभी भी लोग वहां पर कोई ना कोई डिपार्टमेंट में अभी भी वहारे जो टीम के लड़के हैं, छे साथ, सीनर टीम में हैं, छे साथ, जूनर टीम में, उसी को देख और देखी का एक बड़ा नाम उनसे मारी बात का सस्तरा जारी रहेगा लेकिन यहाँ पर वक्त वेक ब्रेक का ब्रेक के बात पर से वापिस आएंगे